Hi guys, welcome to Oliveboard. मैं सौरभ आप सभी लोगों का क्वांट फैकल्टी। गाइस अभी यहाँ पे आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC CGL 2022 का जो न्यू पैटर्न है, लेटेस्ट पैटर्न जो आपका नोटिफिकेशन में आया है, इसमें सेक्शनल कट ऑफ कितने रहने वाली है, कितने Marks आपको लाने होंगे, ठीक है, कि आप फेल ना कराए जाएं। मतलब कि ऐसा ना हो कि कट ऑफ तो ठीक है, कट ऑफ से ज्यादा आपके ओवरऑल Marks आपके कट ऑफ से ज्यादा हैं, लेकिन ऐसा हो गया कि एक किसी सेक्शन में आपके Marks कम रह गए और उस कारण से आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, उस कारण से आप उस स्टेज पे बाहर हो गए, चाहे वो टीयर 1 हो, टीयर 2 हो या आगे का जो भी बाकी का प्रोसेस है, सीपीटी या डेस्ट की जो प्रोसेस है। सीपीटी तो है ही नहीं है, डेस्ट बस है, टाइपिंग है ना, सीपीटी तो इस बार हटी गई। तो चलिए बात कर लेते हैं सेक्शनल कट ऑफ क्या रहने वाली है। बहुत सारे बच्चे मेरे से लगातार डाउट पूछ रहे थे, उनको ये नहीं समझ में आ रहा था कि subject wise sectional cut off है या कैसी कट ऑफ है। तो देखिए जितनी भी चीजें हैं सारी चीजें आपके नोटिस में ऑलरेडी दी हुई हैं। अगर आप अपनी नोटिस सही से पढ़े ना तो आपको कोई डाउट ही ना रहे आपके मन में। तो जैसे सिंपल सी बात करें, अगर हम टीयर 1 एग्जाम की बात करते हैं तो जो टीयर 1 एग्जाम है केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है और इसमें कोई भी सेक्शनल कट ऑफ आपकी नहीं है, कोई भी आपकी यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। Merit list will be prepared on the basis of overall performance of the candidate in tier 2 examination only. यहाँ पे ये लिखा है कि टीयर 2 के एग्जामिनेशन ओनली के बेसिस पर मेरिट प्रिपेयर की जाएगी। जो आपका टीयर 1 का एग्जाम है इसमें किसी भी तरह की सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे जीके और sorry general intelligence and reasoning और जीके और क्वांट यानी मैथ्स और इंग्लिश में आपको कोई सेक्शन क्लियर करना है। जैसे अभी तक होता था कि टीयर 1 में ओवरऑल Marks देखे जाते थे, ठीक उसी तरह से ओवर, ओवरऑल Marks अभी भी देखे जाएंगे। अभी भी एक घंटे का पेपर होगा, सब में 25 क्वेश्चंस रहेंगे और यहाँ पे आपको कट ऑफ बस क्लियर करनी है। जो भी आपकी कट ऑफ जाएगी वो कट ऑफ आपको क्लियर करनी है, ठीक है। आपके किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी सेक्शन में कितने भी Marks हो सकते हैं, ठीक है। तो अपने मन से पहली बात ये निकाल दो कि टीयर 1 एग्जाम में किसी तरह का सेक्शनल कट ऑफ कुछ भी नहीं है, से केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। अच्छा, बात करें अगर दूसरे टीयर की कि टीयर 2 में किस तरह से सेक्शनल कट ऑफ है, तो इसमें भी ऐसा नहीं है कि मैथ की अलग है, रीजनिंग की अलग है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बात को समझिएगा, आपके लिखा क्या है, जो आपका 16 नंबर का वहां पे पैराग्राफ है, जो 16 पॉइंट है आपके नोटिफिकेशन में, उसमें मोड ऑफ सिलेक्शन में बताया है 16.1 पे कि minimum qualifying marks in tier 1, section 1, section 2 and module 1 of section 3 of paper 1 of tier 2, paper 2 and paper 3 of tier 2 examination are as follows, ठीक है। आप यहां पे बात को समझिए। पहली चीज तो ये आपका टीयर 1 का आप मिनिमम क्वालिफाइंग Marks यहां से हटा दीजिए, ठीक है। ये तो आपका जितना भी वहां पे कट ऑफ होगा, बस आपको कट ऑफ क्लियर करनी है, तो इस चीज को यहां से हटा लें। अब यहां पे देखो section 1, section 2 and module 1 of section 3 of paper 1 of tier 2। तो पहली बात पेपर 1 देखिए, टीयर 2 का एग्जाम का जो पेपर 1 है, ये पेपर 1 है, इसमें सेक्शन 1 ये आपका हो गया, ये क्या हो गया सेक्शन 2 हो गया, और ये आपका सेक्शन 3 का मॉड्यूल 1 हो गया। क्या हो गया सेक्शन 3 का मॉड्यूल 1। अब यहां पे देखिए इसका क्वालिफाइंग क्या है, section 1, section 2 and module 1 of section 3 of paper 1 of tier 2 इसमें यूआर कैंडिडेट को 30% से ज्यादा मार्क्स यहाँ पे लाने होंगे, ओबीसी ईडब्ल्यूएस को 25% से ज्यादा लाने होंगे, ऑल अदर कैटेगरीज को 20% से ज्यादा मार्क्स लाने होंगे। देखिए अब मार्क्स लाने होंगे और कट ऑफ क्या होगी वो भी दोनों अलग-अलग चीज है, बात को समझिएगा। अगर मैं सेक्शन 1 की बात करूँ तो सेक्शन 1 में आपका जैसे कि यहाँ पे मैथ्स है और रीजनिंग है। अब यहाँ पे ऐसा नहीं कि मैथ्स में आपकी अलग यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ है, रीजनिंग में अलग है, ऐसा नहीं है। ये पूरे सेक्शन 1 की सेक्शनल कट ऑफ है, ठीक है। सेक्शन 1 में आपसे भले रीजनिंग के एक भी क्वेश्चन ना बने, लेकिन अगर मैथ्स के 30 के 30 सवाल बन गए, यानी कि आपने 30 इंटू थ्री नाइनटी मार्क्स ला लिया सेक्शन 1 में, रीजनिंग में 0 है, तो भी आप यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ क्लियर कर जाएँगे, क्योंकि सेक्शन 1 का जो सेक्शनल कट ऑफ है वो कितना है, 30% है यूआर कैटेगरी की। टोटल मार्क्स कितने का है, 180 का पेपर है। 180 के पेपर में 30% वैल्यू कितनी होती है, 54, यानी कि आपको 54 से ऊपर मार्क्स होने चाहिए सेक्शन 1 में, मतलब तब आपने सेक्शन 1 की कट ऑफ क्लियर की है। कट ऑफ नहीं, आपने सेक्शन 1 का जो है यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स क्लियर किया है। कट ऑफ और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अलग-अलग है। अब जैसे सेक्शन 2, सेक्शन 2 में क्या है, इंग्लिश है और आपका जनरल अवेयरनेस है। अब यहाँ पे देखो, मान लिया कि जीके में आपके 0 नंबर आए, लेकिन अगर यहाँ पे इंग्लिश में आपके 45 इंटू थ्री पूरे कितने कितने नंबर आ गए, 135। तो यहाँ पे आपकी सेक्शन 2 की भी, अ, जो है सेक्शनल आपका जो वहाँ पे, अ, कट ऑफ होनी चाहिए कि ये आप यहाँ पे ये हो जाए कि आप सेक्शन में फेल ना कहलाएँ, आपका सेक्शन क्लियर हो, उसके लिए आपको कितना चाहिए मिनिमम मार्क्स 30%। 210 का 30% कितना होता है आपका 63 नंबर, यानी कि 63 से ऊपर अगर सेक्शन 2 में है तो आप सेक्शनल कट ऑफ क्लियर कर रहे हैं, ठीक है, 135 मार्क्स है। यानी कि यहाँ पे आपको बिल्कुल टेंशन लेने वाली यहाँ पे बात नहीं है कि अगर मेरा जीके में गड़बड़ हो गया तो मैं सेक्शनल कट ऑफ से बाहर हो जाऊँगा। यहाँ पे सीधा सीधा मेंशन है, सेक्शन 1 में जो दोनों मॉड्यूल हैं उनमें आपके दोनों को मिला के 30% से ऊपर मार्क्स होने चाहिए। सेक्शन 2 में जो आपके दोनों मॉड्यूल हैं उनमें टोटल मिला करके 30% यानी 63 से ऊपर मार्क्स होने चाहिए। और फिर सेक्शन 3 जो है आपका कंप्यूटर वाला टेस्ट जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर है, ये मेरिट में नहीं है, पहली बात याद रखिएगा मेरिट में नहीं है, ओनली क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसको क्वालिफाई करना है, ठीक है। तो इसमें अब ये है कि 60 में से आपको 30% मार्क्स यानी कि आपको 18 मार्क्स यहाँ पे ज्यादा होने चाहिए, 18 से ज्यादा आपके कंप्यूटर नॉलेज में होने चाहिए, तब आपका सेक्शनल कट ऑफ सेक्शन 3 जो है, सेक्शन 3 का मॉड्यूल 1 पेपर आपका क्लियर कहलाएगा। अब देखिए ये बात तो हो गई आपकी कि आपने सेक्शन, सेक्शन में फेल नहीं हुए, सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3 में आप फेल नहीं हुए, लेकिन हम जब कट ऑफ बनेगी ना, कट ऑफ इससे ऊपर बन सकती है, जो आपकी कट ऑफ बनेगी, जो मेरिट बनेगी वो इससे ऊपर बन सकती है, ठीक है। वो कि उससे किसके आधार पे बनेगी, कैंडिडेट के स्कोर के, कैंडिडेट के स्कोर के बेसिस पे बनेगी। तो कुल मिला के यहाँ पे कहने का ये मतलब है, मान लीजिए अगर आपने सेक्शन 1 में पूरे 180 मार्क्स ला दिए, लेकिन सेक्शन 2 में आप केवल 60 मार्क्स लाते हैं, ठीक है, तो ओवरऑल कहने को, ओवरऑल कहने को आपके मार्क्स हैं 240, ओवरऑल कहने को अगर मैं यहाँ पे ओवरऑल बोलूं कि भाई ओवरऑल Marks कितने हैं दोनों सेक्शन मिला के, तो आप कहोगे ओवरऑल Marks हैं आपके यहाँ पे 240 आउट ऑफ 390, ठीक है। तो थोड़े ठीक Marks हैं, आप कट ऑफ क्लियर कर सकते हो, है ना। यहाँ पे टीयर 2 की कट ऑफ तो आप क्लियर ही कर सकते हो, लेकिन आप नहीं करोगे कट ऑफ क्लियर। क्यों नहीं करोगे? क्योंकि अब आप यहाँ पे सेक्शन में फेल हुए हो। तो आप सेक्शनल, अ, सेक्शन में पास होने की आ, बात को समझिए और कट ऑफ की बात को समझिए। तो ये मिनिमम Marks हैं जो 30% है वो सेक्शन क्लियर करने के हैं। इसके बाद कट ऑफ जो हो सकती है वो हो सकता है इससे ऊपर रहे, कट ऑफ आपकी इससे ऊपर रहे, लेकिन आप ऐसा नहीं हो सकता कि किसी एक सेक्शन में मैक्सिमम Marks पूरे पूरे ला दिए, दूसरे सेक्शन में अगर आप 30% से ऊपर नहीं लाते हैं तो आप वहां पे बाहर हो जाएंगे, मतलब डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, ठीक है। तो ये बात को समझिएगा अपनी, क्लियर है। अच्छा, इसके बाद फिर जो है आपका जो सेशन 2 है, बाद में 15 मिनट का क्या होगा, डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट, यानी कि DEST है ना, डेस्ट जिसे कहते हैं, डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट, ठीक है। तो ये डेस्ट होता है, इस बार CPT नहीं है, कोई कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट नहीं है, उसके जगह पे कंप्यूटर का एग्जाम है। तो जो डेस्ट है उसमें हमेशा की तरह 15 मिनट दिया जाएगा और आपको यहाँ पे 2000 की डिप्रेशन कराई जाएंगे। लेकिन इस बार का जो है एरर, इस बार का एरर हटा दिया गया है। जो आपका मैक्सिमम परसेंटेज एरर है 16.2 पैरा में आपका दिया है, यूआर कैटेगरी का 20% है, 20% से ज्यादा एरर नहीं होनी चाहिए, ओबीसी ईडब्ल्यूएस में 25% से ज्यादा एरर नहीं होनी चाहिए और ऑल अदर कैटेगरीज में 30% से ज्यादा एरर डेस्ट में आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, यहां तक मुझे लगता है आप सबको क्लियर हो गया होगा, सारी चीजें आपकी क्लियर हो गई होंगी। उसी तरह जो पेपर 2 है, पेपर 2 आपका टीयर 2 का पेपर 2 स्टैटिस्टिक्स का जो होता है वो भी 100 क्वेश्चन होंगे। ये पुराना पैटर्न है, same as it is, as it is पुराना पैटर्न है। 100 क्वेश्चंस 200 नंबर का आपका यहाँ पे आएगा, ठीक है। और यहाँ पे भी आपको वही है, 30% से ज्यादा Marks लाने हैं अपने अपने रिस्पेक्टिव कैटेगरी के हिसाब से। और सेम पेपर 3 यानी कि जनरल स्टडीज का जो होता है 100 क्वेश्चंस 200 Marks, यहाँ पे भी 30% से ज्यादा आपको Marks लाने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये है आपका Sectional Cutoff. इस तरह से सेक्शन को समझिएगा। बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछ रहे थे सर रीजनिंग में फेल हो गए तो क्या होगा, मैथ में फेल हो गए तो, ऐसा नहीं है। मैथ और रीजनिंग मिला के सेक्शन 1 क्लियर करना है, इंग्लिश और जीके मिला के सेक्शन 2 क्लियर करना है, ठीक है। क्लियर है? कोई डाउट है मन में? चलिए, तो ये आपको यहाँ पे बताना था। बाकी जो आपका मॉड्यूल 2 है सेक्शन 3 का, जहां पे डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट यानी डेस्ट का एग्जाम होना है, वो एज it is पुराने पैटर्न में 15 मिनट आपको दिया जाएगा, उसी दिन होगा। बस इतना याद रखना है कि सेम डे, जिस दिन आपका टीयर 2 का एग्जाम है उसी दिन डेस्ट होगा। 2000 की डिप्रेशन आपको 15 मिनट में कंप्लीट करने होंगे, ठीक है। और यहाँ पे डेस्ट जो है वो सभी पोस्ट के लिए मैंडेटरी हो गया है और ये केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। तो वैसा नहीं कि आप इसको छोड़ दिए तो आप आगे जा पाएंगे, ऐसा नहीं है। टीयर 2 के बाद अगर आपका डेस्ट मिस हो गया है तो भी आप आगे नहीं बढ़ेंगे, आपको वहीं से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। क्लियर है? चलिए, तो यहां पे उम्मीद करता हूं सभी को अब ये बात क्लियर हो गई होगी कि भैया Sectional Cutoff का लोचा क्या है, है ना। चलो गाइज, ये आपके पास बहुत ही कम टाइम है, दो गुनी वैलिडिटी और 30% डिस्काउंट लेने का Oliveboard के साथ। आज रात 12 बजे बिग बैंग ऑफर आपका खत्म होने वाला है Oliveboard का। जल्दी जल्दी लेटेस्ट पैटर्न में Oliveboard ने तुरंत अपने मॉक लॉन्च करने शुरू कर दिए हैं। तो यहाँ पे जो लेटेस्ट पैटर्न है SSC CGL का, Oliveboard ने ऑलरेडी मॉक पे काम शुरू कर दिया और मॉक अपलोड होना भी शुरू हो रहे हैं। तो आप SSC एलीट <coughs> एक ऐसा पैक है जहां पे सारे ssc एग्जाम्स के मॉक्स मिल जाएंगे और ssc सुपर एलीट जिसके अंदर ssc एलीट इंक्लूडेड होता है, ssc सुपर एलीट में ssc एलीट भी मिल जाता है, जहां पे सारे लेटेस्ट पैटर्न पे कोर्सेज और आपके मॉक्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और ये आपको केवल मिलेगा 979 में, ठीक है। तो आप 979 रुपीज में 1 ईयर की वैलिडिटी के साथ आज रात 12 बजे तक आप ये ssc सुपर एलीट ज्वाइन कर सकते हैं। कोड यूज करना है सौरभ, तभी आपको ये मैक्सिमम डिस्काउंट और दोगुनी वैलिडिटी मिलेगी। 979 में पूरा बैच आपको मिल जाएगा सुपर एलीट का। लेटेस्ट पैटर्न पे जो नया कोर्स आएगा वो भी एक्सेस मिल जाएगी और जो नए मॉक आ रहे हैं टीयर 1 टीयर 2 के लेटेस्ट पैटर्न के वो भी मिल जाएंगे। तो सुपर एलीट आपके लिए बेस्ट है इस वक्त, जो नए स्टूडेंट हैं और जो तैयारी करना चाहते हैं। आपको पता है Oliveboard बेस्ट प्लेटफॉर्म है प्रिपरेशन करने के लिए। चलिए तो लाइक करिएगा और कमेंट में बताइए अगर आपके कोई और डाउट है तो। अगर आपके मन में कोई डाउट है एग्जाम को लेकर के, न्यू पैटर्न को लेकर के, किसी भी तरह का अगर आपको डाउट है ना, तो आप मेरे से यहाँ पे फटाक से कमेंट में बताइए, मैं उस पर एक वीडियो बनाऊंगा। और शेयर करिए दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करिए Oliveboard का SSC and railways channel, bell icon भी प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो का आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे। मिलेंगे अगली वीडियो में, ख्याल रखिएगा, take care, bye bye, have a nice day.